अमित शाह ने करवाई किसानों की जमानत जब्त, लाखों वोटों से दर्ज की जीत। लोकसभा चुनाव 2024 के रुझानों में बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन की सरकार साफ तौर पर बनती दिख रही है। हालाँकि बीजेपी को बहुमत मिलता नहीं दिख रहा। लोकसभा चुनाव 2024 के जो रुझान आ रहे हैं, उनके मुताबिक एनडीए सरकार बनती हुई दिख रही है। हालाँकि विपक्षी गठबंधन इंडिया ने भी कड़ी टक्कर दी है। इन सबके बीच गुजरात की गांधीनगर सीट से गृह मंत्री अमित शाह सात लाख से भी ज्यादा वोटों के भारी अंतर के साथ बढ़त बनाए हुए हैं। इस सीट पर उनकी टक्कर कांग्रेस प्रत्याशी सोनल पटेल से थी। इस सीट पर कुल चौदह प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा था, जिसमें से सोनल पटेल के अलावा बाकी सभी प्रत्याशियों की जमानत भी जब्त होती दिख रही है। गांधीनगर सीट पर नौ लाख साठ हजार एक सौ अड़तालीस वोट नोटा के लिए पड़े। अगर पिछले चुनाव की बात करें तो अमित शाह ने इस सीट पर पाँच लाख सत्तावन हजार वोटों के भारी अंतर के साथ जीत हासिल की थी। लाल कृष्ण आडवाणी की सीट से अमित शाह ने लड़ा चुनाव। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस सीट से दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं, जिसका प्रतिनिधित्व पहले बीजेपी के दिग्गज नेता लाल कृष्ण आडवाणी कर चुके हैं। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने भी 1946 में यह सीट जीती थी। हालाँकि उन्होंने लखनऊ सीट यानी उत्तर प्रदेश को बरकरार रखना पसंद किया था। सूरत की सीट पर निर्विरोध जीती बीजेपी। गुजरात में भाजपा 25 सीटों पर आगे है और सूरत सीट पर पहले ही निर्विरोध जीत हासिल कर चुकी है। गुजरात में दो दशकों से अधिक समय से सत्ता में काबिज पार्टी ने 2014 और 2019 में सभी 26 सीटें जीती थीं। गुजरात की 26 सीटों में से सूरत सीट पर बीजेपी ने निर्विरोध जीत हासिल की। कांग्रेस के नीलेश कुंभानी का नामांकन प्रस्तावकों के हस्ताक्षर में अनियमितता के कारण खारिज होने और अन्य उम्मीदवारों के मतदान से पहले नाम वापस लेने के बाद बीजेपी उम्मीदवार मुकेश दलाल ने निर्विरोध सीट जीत ली।